वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Vishutech में। आज हम बात करेंगे टाइम टेबल की। स्टूडेंट लाइफ में हमने ये देखा है कि टाइम को लेकर के लोगों के मन में, स्टूडेंट्स के मन में इतने ज़्यादा विचार होते हैं जिनकी वो केवल कल्पना ही करते रह जाते हैं। एक कल्पना होती है कि हम इस टाइम में ये काम करेंगे, अपना पहला काम करेंगे, दूसरा काम करेंगे, तीसरा काम करेंगे, लेकिन उनके पास एक प्रॉपर वे नहीं होता कि किस तरीके से हम इस टाइम टेबल को अडाप्ट करें। वो कहते हैं हम छः बजे उठेंगे, सात बजे तक ये पढ़ेंगे, सात से आठ अपना ये अगला सब्जेक्ट पढ़ेंगे, आठ से नौ दूसरा सब्जेक्ट पढ़ेंगे। वो कुछ ऐसे टाइम टेबल को बना लेते हैं जिनको बस एक अलग माइंडसेट होता है कि आज से ही हमको फ्रॉम टुडे, अरे आज तो हमको सब कुछ पढ़ लेना है, आज से ही हमको सब कुछ पढ़ लेना है, आज से ही हमारी लाइफ बदल जाएगी, हम आज से ही काफी चीजों को इम्प्रूव कर लेंगे अपनी लाइफ में। ऐसी चीजें जो वो करने के लिए तुरंत कैपेबल नहीं है, उसकी टाइम बनाते हैं। कभी दो घंटे ना पढ़ने वाला स्टूडेंट टाइम टेबल बनाता है दस घंटे पढ़ने का। आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन आप बताइए कि जो दो घंटे कंटिन्यू नहीं बैठ सकता या बाई स्टेप बाय स्टेप नहीं बैठ सकता, क्या वो चौबीस घंटे में दस घंटे बैठ के स्टडी कर सकता है? नहीं। क्यों? क्योंकि उसका जो टाइम है वो और उसका एक माइंडसेट, माइंडसेट तो था दो दिन पहले कि मैं वहां घूमूंगा, वहां घूमता हूं, यहां घूम के आया, लेकिन जो उसका टाइम होता है वो, और बात करते हैं वो अपनी कंपेयर किससे करते हैं, वो कंपेयर करते हैं अपने टॉपर स्टूडेंट से। टॉपर स्टूडेंट्स की जो लाइफ होती है, मैंने ज्यादातर देखा हुआ है, वो बस ये है कि वो अपनी लाइफ को फुल इंटरटेन, फुल इंटरटेन करके जीते हैं, किसी भी चीज में बंध के नहीं जीते। उनके पास अलग उनकी एक सोच होती है कि अगर वो डांस करेंगे देन डांस, स्टडी करेंगे that time must be study. अगर वो घूम रहे हैं, वॉकिंग कर रहे हैं, तो उनका पूरा माइंड वहां के नेचर पर होगा। अब हम बात करें कुछ जो स्टूडेंट्स होते हैं स्कोरिंग स्टूडेंट्स, कहते हैं काफी अच्छा स्कोर किए ये, काफी अच्छा नंबर लाए, तो उनके अंदर कुछ खास चीजें जो होती हैं, सबसे पहली बात होती है टाइम पंचुअलिटी। उनका एक अलग माइंडसेट होता है टाइम पंचुअलिटी का, मीन्स वो एक निश्चित वे में काम करते हैं। सुबह उठने के बाद उनका एक माइंडसेट होता है कि टुडे, आज हमको ये करना है, पहले ये, अनदर दिस, अनदर दिस, हमको इन चीजों को करना है।
उनके पास एक टाइम पंचुअलिटी होती है कि उन्होंने सोचा कि आज हम पार्क घूमने जा रहे हैं तो तीन घंटे पार्क में घूमेंगे तो तीन घंटे ही पार्क में घूमेंगे, तीन घंटे तीन घंटे पंद्रह मिनट वो पार्क में नहीं रहेंगे अगर कोई इमरजेंसी नहीं हुई तो। तो उनके पास सबसे खास बात क्या होती है? पंचुअलिटी। दूसरी चीज होती है एवरी टाइम इंजॉयमेंट। पढ़ते टाइम भी वो इंजॉयमेंट करते हैं। किसी भी चीज को पढ़ते हैं तो उनके माइंड में ये होता है कि हम उसका किस तरीके से फिगर बेस्ड रिमेम्बरिंग करें, फिगर बेस्ड रिमेम्बरिंग, इसको करके वो स्कोरिंग करते हैं। थर्ड चीज होती है consistency. Consistency means continue, consistency and continuity मिलते हुए शब्द हैं बट डिफरेंस बहुत ज्यादा है। consistency लगातार कि आज पढ़ लिए एक घंटे, आज अगर एक घंटे पढ़े तो अगले दिन भी एक घंटे पढ़ेंगे। consist होते हैं कि हम इतने टाइम तक ये करेंगे। continuity, आज पढ़ लिए तो कल भी पढ़ेंगे उतने टाइम तक। अनदर लास्ट चीज जो इनमें होती है वो अदर अपॉर्चुनिटीज, वो किसी चीज से हेट नहीं करते। इनकी लाइफ में हेट नाम का शब्द नहीं होता। क्यों? क्योंकि अगर ये हेट, हेट करते हैं किसी भी चीज से तो अपना माइंडसेट जो होता है वो चेंज हो जाता है और किसी प्रकार से कोई भी टाइम टेबल वो अडाप्ट नहीं कर सकते। उनका बस एक अलग एम होता है कि हमें चार से पांच ना पढ़ के हमें इस चैप्टर को आज कंप्लीट करना है, टुडे कंप्लीट करना है। ये होता है उनका टाइम टेबल। ऐसे लगातार स्टडी करके हमने पाया है स्टूडेंट्स ज्यादा से ज्यादा स्कोर करते हैं। और अपॉर्चुनिटीज की बात की हमने तो उनको किसी भी चीजों से हेट नहीं होती, किसी भी चीज से वो हेट नहीं करते हैं। इसका मतलब ये कि उनके पास सारी चीजें उपलब्ध होती हैं, कि चाहे आप उनसे फ्रेंड्स की बात करें, फ्रेंड सर्किल की बात करें, लोगों की बात करें, तो उनके पास सारी चीजें उपलब्ध होती हैं। इस प्रकार जो आज टुडे का टॉपिक जो था वो time table, time table only depend on your mindset. Small बनाओ, स्टार्ट तो करो, कंटिन्यू हो जाएगा। सोच बस हमारी ये होनी चाहिए कि सोच की बात है, अगर हम उसको कहें सोच तो सोच, अरे छत पे तो वो सीढ़ियां सीढ़ियां लगाते हैं जिन्हें छत तक चढ़ना होता है, मतलब सीढ़ियां वो लगाते हैं जिन्हें छत तक चढ़ना होता है। अरे हमें तो आसमान छूना है, तो हमें जो करना होगा वो हमारा खुद का माइंडसेट कुछ बड़ा सोचेगा। अपने इन शब्दों के साथ टुडे आज का ये टॉपिक जो हमारा है टाइम टेबल, अडॉप्ट करिए, अपनाइए। और अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम होती है then comment and please subscribe my channel Vishutech. Thanks for seeing this video.